नमस्क्राइब दोस्तों मैं अनम तुहिन है और आपका आपका और आपका भी स्वागत करता हूं मेरे चैनल के और एक नई वीडियो में तो आज किस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम याहू पर फ्री बैकाप ले सकते हैं जी हां दोस्तों याहू जो है आमें फ्री में 1TB का backup देता है 1TB यानि की 1024 GB का free backup और इतना जादा large backup जो है और कोई भी company नहीं देता है अगर हम desktop यूज करते हैं तो कभी कबार हम जो है outlook पे backup लेते हैं या फिर हम जो है google drive पे ही backup यूज वाली लेते हैं तो यहाँ पर जो है हमें ज्यादा कम space देखने को मिलता है जैसे कि 10GB या फिर 15GB इसे ज्यादा नहीं कोई भी नहीं देता लेकिन याहू यहाँ पर जो है free में 1TB का backup दे रहा है तो इसका फायदा तो हमें उठाना ही चाहिए आज की इस वीडियो में फुल डीटेल्स में बताऊंगा कि कैसे हम याहू पर free backup ले सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ सेयार कर देना चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हमें chrome browser को open करना है और यहां पर search करना है mail.yahoo.com और इसी काम को अगर आप mobile से करना चाहते हो तो simply आपको एक app install करना है जिसका नाम है yahoo mail जो की play store में आपको easily मिल जाएगा तो यहां पर मैं chrome browser से दिखा रहा हूँ आप mobile से भी कर सकते हो मतलब process जो है वो पुरी तरीके से same है तो चलिए इसको सबसे पहले search करते हैं और first में जो link है हमें इस पे ही click करना है और search करने के बाद आपके पास कुछ ऐसा interface खुलके आएगा अगर आपका login नहीं है यहाँ तो simply आप यहां से login कर सकते हैं सबसे पहले login करना है आपको उसके बाद जो interface है वो कुछ ऐसा दिखेगा सबसे पहले हमें यहाँ पर एक mail को compose करना है तो simply आपको compose पर click करना है यहां से आपको कोई भी size को select कर लेना है जैसा कि यहाँ पर मैं full size select करके done कर देता हूँ यहाँ आपको यह mail है यह आपको किसी को भी send नहीं करना है ठीक है सबसे पहली बात यह mail है आपको किसी को भी send नहीं करना है दोस्तों नीचे यहाँ पर आपको एक link का option दिख रहा है यह जो है attach file का option है आपको simply जो है इसके उपर click करना है और जिस भी चीज का आप backup लेना चाहते वह आपको यहाँ पर upload करना है तो यहाँ पर आपको attach file from computer के उपर आपको click करना है और यहाँ से आप जो भी upload करना चाहते हो उसको आपको select करना है जैसा कि मैं यहाँ पर यह जो 4 file से इसको मैंने select कर लिया है और यहाँ से मैं इसको open कर दूंगा तो यह जो file से यह अभी uploading हो शुरू हो गया है तो अभी आप लोग देख सकते हो कि यहां पर चारो जो फाइल से वह यहां पर अपलोड हो चुका है और यहां से आपको देख लेना है कि यह जो फाइल है यह सेब हुआ है कि नहीं जैसा कि यहां पर आप लोग देख सकते हो कि यह जो फाइल से यह सेब हो तो अभी यह जो mail हमने compose किया यह किसी को भी send नहीं करना है हमें ठीक है अधिनल इसको ऐसे ही रखने देना है और यहां से आपको यह जो tab है इसको यहां से close कर देना है तो दोस्तों अभी इस जो फाइल कि यहां पर मी करके दोनों जो ड्राफ्ट है वो यहां पर सो हो रहा है तो यहां से आप इसका नाम भी चेंज कर सकते हो खैर मैं नहीं कर रहा हूं और यहां से मैं जैसे कि इस बाला ड्राफ्ट को में उपन कर रहा हूं तो यहां पर आप लोग देख सकते हो कि हमारो जो से अपने इस एप से भी कर सकते हो मतलब याहू मेल से भी आप इस काम को कर सकते हो लेकिन दोस्तों यहां पर मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके कुछ एसेंसियल डॉकुमेंट से वह आप यहां पर अपलोड मत किजिए उसको आप गुगल पर ही अपलोड किजिए मतलब गुगल ड्राइब पर अपलोड किजिए यहां पर आप अपना कोई भी मूभी हो गया यहां फिर आपका कोई फोटो वागेरा जो की इतना एसेंसियल नही है उसको आप अपलोड कर सकते हो और यहां पर भी जो है आपका फोटो फुल क्वालिटी में ही रहेगा पतलब क्वालिटी का कोई भी लॉसेस यहां पर आपको देगने को नहीं मिलेगा दोस्तों अगर आपको याहू पे एकाउंट बनाना नहीं आता है तो इससे पहले मेने जो है फुल डिटेल में बताया है कि कैसे आप याहू पे एकाउंट क्रियेट कर सकते हो जाके आप उस वीडियो को जरूर देखना बाकी दोस्तों आज किस वीडियो आपको कैसा लगा है आप जरूर हमें कमेंट करके बताना वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर करना और इस टाइप का और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके लगना क्योंकि हम ऐसे ही informative और interesting वीडियो आप सबी लोग के लिए लाते रहते हैं तो चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तके लिए जय हिंद जय भारत बंदे मातरम